अब तक चीन का नाम आता रहा है दुनिया भर में जासूसी करने के लिए, लेकिन चीन के अलावे भी दुनिया के कई देश हैं और आपको जानकर आश्चर्य होगा दक्षिण कोरिया का भी नाम आता है, तो वहीं यूरोप का भी कुछ देश है जिसका नाम आता है कि ये दूसरे देशों में जासूसी करते हैं और इसके लिए बड़े ही अच्छे तंत्र का इस्तेमाल करते हैं। पर भारत के एक झटके ने अब इन सारे देशों में हाहाकार मचा दिया है। जानेंगे भारत ने ऐसा क्या किया है। तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय वायुसेना का जबरदस्त तहलका, जिससे देखकर रूस, चीन और अमेरिका तीनों के ही होश उड़े हैं। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चीन पर जो आरोप अब तक लगते आए हैं और जिसकी वजह से हुआवे और उसका जेटी कबाड़ खाने में पहुंच गया है, यहाँ तक कि उसे ग्राहक मिलने मुश्किल हो गए हैं। कई देशों में हुआवे को शक की नजर से देखा जाता है, पूरे चीनी नेटवर्क को शक की नजर से देखा जाता है और अब इनका किसी भी सिस्टम में इस्तेमाल जब भी होता है तो सरकारें सचेत हो जाती है कि कहीं इनका इस्तेमाल जासूसी तंत्र के रूप में तो नहीं हो रहा है। पर अब ऐसे देशों का भी नाम आ रहा है जो बहुत ही ज्यादा अच्छे माने जाते थे और माना जाता था कि इनका तंत्र काफी सिक्योर है, ये ऐसा काम नहीं कर सकते हैं। जिनमें आपको बता दें यूरोप के भी कई देश हैं, तो वहीं कोरिया का भी नाम आता है। अब जहां तक इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की बात होती है या नेटवर्किंग वाले गियर की बात होती है, ये ज्यादातर ऐसे ही देशों के खरीदे जाते हैं और जब ये सामान इंस्टॉल हो जाता है सिस्टम में तो फिर कहा जाता है कि बहुत सारा डेटा जो किसी और देश से पहुंच जाता है इन देशों के पास, और ये कंपनियां छिप कर ही सही लेकिन अपने देश में डेटा पहुंचा देती हैं। लाख ये मना करे कि हम ऐसा नहीं करते हैं, फिर भी ऐसा ही होता है। पर अब भारत ने एक फैसला लिया है। भारत के इस फैसले से यूरोप और कोरिया में हाहाकार तो मचा ही है, चीन में भी हाहाकार मचा है, पर एक्सपर्ट अब भारत को ये कह रहे हैं कि इससे समस्या तुम्हें ही होने वाली है, इससे भारत बहुत बड़ी मुश्किल में फंस जाएगा और भारत शायद काफी कदम पीछे भी चला जाएगा। कारण क्या है? कारण ये है कि भारत हर हाल में चाहता है कि अपना पूरा सिस्टम सुरक्षित हो, ये किसी भी देश भारत का डेटा चुरा ना सके, और इसके लिए भारत ने एक बहुत बड़ा काम किया है और इस काम ने बौखलाहट को बढ़ा दिया है। जैसे आप सुनेंगे कि कौन सा नियम पारित कर दिया है, तो भारत ने ये नियम पारित किया है कि जितने भी गियर आएंगे बाहर से खरीदे जाएंगे, यानी जो भी सामान नेटवर्किंग में इस्तेमाल होने वाला है, इंजीनियरिंग के, टेलीकॉम के जो भी सामान है, उन सबको सबसे पहले भारत में ही परीक्षण किया जाएगा और भारत में परीक्षण करने के बाद भारतीय टेक्निकल टीम जब कहेगी कि हाँ आप इसे लगा लो, इसमें कोई जासूसी तंत्र नहीं है, तभी वो इक्विपमेंट्स भारतीय नेटवर्क में चाहे वो प्राइवेट हो या पब्लिक हो इस्तेमाल होंगे। अब ये नियम जनवरी 2023 तक बढ़ा दी गई है। इसकी डेडलाइन थी जुलाई वन। अब जिसके बाद बौखलाहट बढ़ गया है और ये देश ये कह रहे हैं कि भारत जो ऐसे कर रहा है ना, तो भारत तो और भी ज्यादा डिले कर रहा है अपने लिए, भारत देरी को बुला रहा है। भारत फोर जी में ही अटका पड़ा है, जबकि दुनिया फाइव जी की तरफ बढ़ रही है और चीन तो सिक्स जी की तरफ बढ़ रहा है। लेकिन भारतीय सुरक्षा के लिए ये नियम बेहद जरूरी है। थोड़ा देर ही सही, लेकिन अगर डेटा भारत का सुरक्षित है, ये तो सबसे अच्छी बात है। वहीं दूसरी तरफ भारतीय वायुसेना ने चौंका दिया है। अभी आप देखेंगे दुनिया भर में जिस तरीके से युद्ध के हालात है, दुनिया के एक्सपर्ट की नजर है, जितने भी देश हैं जो शक्तिशाली हैं, चाहे वो फायर इंडेक्स का मामला हो, चाहे डिफेंस का मामला हो या चाहे आर्थिक नीतियों का मामला हो, सारे देशों की लिस्टिंग जारी की जाती है और इस लिस्टिंग के आधार पर यह तय किया जाता है कि कौन सा देश बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है और कौन सा आने वाले समय में क्या कर सकता है। ऐसी ही एक रैंकिंग है W D M M A twenty twenty two। ये रैंकिंग पहली नजर में आप देखेंगे तो इसमें आपको भारत नजर नहीं आएगा, लेकिन दूसरी नजर में आपको समझ में आएगा कि ये रैंकिंग भारत के बारे में क्या कह रही है। भारत ने लगातार अपनी शक्ति को बढ़ाना शुरू कर दिया है, ये तो तय है। और ये भी जान लीजिए आप, उन्नीस सौ बासठ की जंग में अगर भारत ने अपनी वायुसेना का इस्तेमाल किया होता तो ये जंग चीन कभी भी नहीं जीत पाता, लेकिन भारतीय वायुसेना को अनुमति नहीं मिली, जिसकी वजह से चीन को बढ़त मिल गई, जिसका मलाल आज तक है। पर भारतीय वायुसेना अब कहाँ पे है? जब ये देखा गया कि कौन से ऐसे देश हैं जो कि टॉप में आते हैं, अंठानवे देशों को ट्रैक किया गया, जिनकी 124 एयर सर्विसेज को भी देखा गया कि कौन से देश की कौन सी सर्विस किस नंबर पर आती है, जिसमें आर्मी भी, नेवी भी, मरीन ब्रांचेज को भी लिया गया। मतलब टोटल करीब सैतालीस हजार आठ सौ चालीस एयरक्राफ्ट को फॉलो किया गया और इसके बेस पर निकाला गया आंकड़ा कि दुनिया की सबसे ताकतवर वायुसेना कौन सी है। तो दुनिया की सबसे ताकतवर वायुसेना आई यूनाइटेड स्टेट एयरफोर्स, और दूसरे नंबर पर फिर कौन सी आई, तो ये भी अमेरिका की नेवी आई। यानी पहले नंबर पर अमेरिका का एयरफोर्स, दूसरे नंबर पर अमेरिका की नेवी और तीसरे नंबर पर रशियन एयरफोर्स, चौथे नंबर पर अमेरिका का आर्मी एविएशन, तो पांचवें नंबर पर अमेरिका का मेराइन कॉर्प। ये पूरे आंकड़े में अमेरिका जगह-जगह छाया रहा। उसके बाद के आंकड़े में छठे नंबर पर भारतीय वायुसेना आई कि ताकत के मामले में भारतीय वायुसेना प्लस एक्सपीरियंस के भी मामले में। अब ये जो चौरानवे देश थे ना, इसमें से बहुतों की वायुसेना तो ऐसी है जिन्होंने कभी किसी हमले में, कभी किसी बड़ी लड़ाई में हिस्सा ही नहीं लिया है। छठे नंबर में भारतीय वायुसेना आई तो सातवें नंबर पे चीन की वायुसेना आई, यानी कि भारत की वायुसेना चीन की वायुसेना के मुकाबले में काफी ताकतवर है। वहीं बात करें पाकिस्तान की वायुसेना, तो पाकिस्तान की वायुसेना अठारहवें नंबर पर आई और इसके जो दोस्त हैं तुर्की, उसकी इक्कीसवें नंबर पर आई। यानी अभी तक के आंकड़े के अनुसार यही दिख रहा है कि भारत छठे नंबर पर है। लेकिन इन आंकड़ों को जरा करीब से देखिए, जो अमेरिका के अलग-अलग डिवीजन है उन सारे डिवीजन को आप जोड़ देंगे तो क्या होगा, पहले नंबर पर है अमेरिकन एयर और दूसरे नंबर पर है रशियन एयरफोर्स, तो तीसरे नंबर पर कौन है? तीसरे नंबर पर आपको दिखेगा भारतीय एयरफोर्स। इससे ही समझ में आ जा रहा है कि भारत की वायुसेना की शक्ति कितना ज्यादा बढ़ी है। वैसे हाल फिलहाल में भारतीय वायुसेना ने कई तरह के अलग परीक्षण भी किए हैं, जैसे ब्रह्मोस का सुखोई के साथ परीक्षण, ये भारतीय वायुसेना के ताकत को और भी ज्यादा बढ़ा रहा है। वैसे भूतकाल में जो भी युद्ध लड़े गए हैं उनमें भारतीय वायुसेना ने अपना एक अलग ही कमाल दिखाया है। कई बार अमेरिकन वायुसेना पर भी भारी पड़ी है, जैसे कि अमेरिका का एफ सिक्सटीन विमान जो पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया और दो बार पाकिस्तान ने धूल चाट लिए, वो भी भारत के उस रूसी विमान से जो काफी पुराना मॉडल माना जाता है। वैसे आपको क्या लगता है, नई सरकार ने भारत को डिफेंस क्षेत्र में काफी मदद दी है और आगे पहुंचाया है? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।